और बड़ा सपना देख लिया है न तो अपने आपको उसमें पूरा जूप तो सोजो कि अप लाइफ में और कुछ ने जब तक यह नी करूँ न यह करूँ न न तब तक उच नहीं होने बाद में न मेरा न किसी आप तो उस नरीके का अट्रिउट एक फायर एक वो पैशन अपने आप में आपको जगाना पड़ेगा दाट पैशन विल ड्राइब यू और पैशन विल टेक यू प्लेस तो चार नाइनी है कि डर मुझे भी लगता था फासला देखकर पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर खुद बखुद मेरे नजदीक आती गई मेरी मंजिल मेरा होसला देखकर तो आप अपना होसला बुलान कीजे बड़ा सपना देखकर बड़ा सपना देखने से डरिये मत लेकिन जित्का बड़ा आपने सपना देखा है उतनी ही बड़ी महनत करेंगे तो आप यहां आएंगे और फिर मुझे ज़रूर बुलाएंगे, है ना, चलिए, थाइंक यू सो माच खुषी तो आपनों को ने कभी देखा ही नहीं, कोई स्टूडेंट अभी तक खुषी नहीं देखा, हम आपको व्यक्तिवेद बताते हैं, देखिए, खुषी कब मिलेगी आपको, जिस दिन आपको जॉब मिलेगा और जो पहली सेलरी मिलेगी वो भी नहीं खुषी है, जब अपनी पहली सेलरी ले जाके अपनी मा के हाथों में देगे तो आपकी आँखों में आशू होगा, आप याद करेंगे कि जिस मा की ओन्लीयों को पकड़ कर हमने चलना सिखा, आज उसको हमने अपनी पहली कमाई दिया है, और जब कमाने लगेंगे तो समझ में आएगा, कि लाखों रुपे की एहमियत कुछ नहीं है वो एक रुपे के आगे जब मा इस्कूल जाते वक्त दिया करती थी। और गौर से देखा करो अपने माबाप के आखों में ये वो आइने होते हैं जिसमें बच्चे कभी बुड़े नहीं होते हैं। देखे जीवन में अपने अंदर से अंकार बिलकुल निकाल दीजेगा। अंकार बहुत ही खराब चीज है। पढ़ लिए हैं हम बहुत सक्सेस्फूल मैं हो गया हम बहुत बड़े बीजनस मैं हम बहुत मतलब जिस दिन आपको घमंड हो गया ना उस दिन आप समसान घाट में जाके दिखेगा। आपसे नायाब लोग आपसे अच्छे अच्छे लोग वहां खाक बन गए। किजिए कि हम ये नहीं हैं हम लोग गलती क्या करते हैं स्टूडेंट लोग की प्रूव करने लगते हैं। नहीं आपको अपने आपको इंप्रूव करना है अगर कोई गलती हो गई है आपको कोई बुराई कर रहा है तो आप उसको सहस्विकार किजिए। जिस दिन आपके अंदर अपनी बुराई सुनने की छमता आ गई, यकीन मानिए आप सफलता के दहलीच पर अपनी पहली कदम रख दियें उसी दिन. लोहा जो होता है उसे कोई नहीं तोड़ सकता है, लेकिन उसी लोहे के अंदर का जो जंग लग जाता है धीरे धीरे दीमक की तरव उस लोहे को खदरते जाता है, इसलिए अपने अंदर अंकार को मतलाने दिजेगा. लोग कहते हैं कि अंकार बुरा है, जीवन में हम जो अनुभो किये हैं, अंकार से भी खराब चीज़ होता है गुस्सा, देखिए अंकार उत्पन ही नहीं होगा जब तक आपको गुस्सा नहीं आए, आप ऐसे नॉर्मल बैठे हैं और आप किसी से कहिएगा कि तुमारी क्य जब तक आपको गुस्सा ना है, तो अंकार एक पेड़ है और गुस्सा उस पेड़ का जड़ है, इसलिए गुस्सा जिस दिन आया उस दिन आप बरबाद हो जाएंगे, किसी भी व्यक्ती को बरबाद कराने के लिए सबसे जरूरी ये गुस्सा दिलाना, आपको पता है लो अपनी ताकत खो देता है, और एक मामुली हथोड़े के चोट से लोहा मुड़ जाता है, तो जिस दिन आपको गुस्सा आगया, समझेए कि आप अपनी ताकत खो रहा है, जब हम जनम लेते हैं, तो जनम से ही हमारी जीव रहती है, और मरने तक हमारे साथ जीव रहती है, क् कि वो बहुत ही नरम रहती है, उसे गुस्सा वो बहुत हाड नहीं होती है, लेकिन जनम लेने के बाद दात आता है, और दात काफी कड़ा होता है, और मरने से पहले ही दात चला जाता है, यानि आगर आप नरम रहेंगे, तो काफी लंबे समय तक रहेंगे, और जहां हाड ह होंगे आप वहीं आपका पतन चालू हो जाएंगे